अब खबर इज़राइल के साथ सबसे बड़े साजिश की करते हैं। netanyahu को उनके सबसे भरोसेमंद खुफिया अधिकारी ने बहुत बड़ा धोखा दे दिया है। इज़राइल और पश्चिमी मीडिया की एक रिपोर्ट यह दावा कर रही है कि हमास के हमले के बारे में मोसाद को एक एक बात मालूम।
पहले सात अक्टूबर का हमला, जब इज़राइल के साथ पूरी दुनिया को इस अटैक ने हैरान कर दिया। फिर डेढ़ महीने तक gaza पर बमबारी, तेरह हजार लोगों की मौत, gaza का जर्रा जर्रा बिखर गया। अक्टूबर बीता, नवंबर भी खत्म, लेकिन उससे पहले चौबीस नवंबर को सीज फायर के साथ बंधकों की रिहाई। इन सबके बीच एक रिपोर्ट तूफान बनकर आई है जिसने इज़राइल के हमास के खिलाफ चल रहे ऑपरेशन को बहुत बड़े शक के घेरे में डाल दिया है। जितना बारूद gaza पर नहीं गिरा, उतनी आग इस रिपोर्ट में है। पश्चिमी मीडिया में खबर छपी कि सात अक्टूबर को हुए हमले से पहले मोसाद से जुड़े बड़े अधिकारियों को हमास के हमले को लेकर इंटेलिजेंस रिपोर्ट भेजी गई थी। फाइनेंशियल टाइम्स की इस रिपोर्ट में बताया गया है कि इज़राइल की इंटेलिजेंस ने न सिर्फ इस रिपोर्ट को नजरअंदाज किया, बल्कि मोसाद के बड़े अफसरों ने इस रिपोर्ट को खारिज कर दिया। अब खारिज करने का क्या मतलब है? क्या मोसाद का कोई बड़ा अधिकारी हमास से मिल गया था? क्या मोसाद के अंदर हमास का स्लीपर सेल बन चुका है जिसमें बड़े बड़े अधिकारी हमास के लिए डबल एजेंट बन गए हैं? सात अक्टूबर को लेकर इज़राइल में बहुत बड़े सवाल खड़े हो रहे हैं और इसके जवाब जब तक नहीं मिलेंगे बहुत सी गलतफहमियां बनी रहेंगी, जिसमें शक नहीं कि सात अक्टूबर को हुआ हमला मोसाद की सबसे बड़ी नाकामी रही। पूरी दुनिया ने इज़राइल के सुरक्षा चक्र को ढहते हुए देखा और अब मोसाद पर ऐसी उंगलियां उठ रही हैं जिससे यह बात साफ हो रही है कि सात अक्टूबर को हुआ हमास का हमला एक तरह से होने दिया गया। इस बात में कोई शक नहीं कि इज़राइल की सबसे high profile intelligence agency Mossad पूरी तरह फेल हो गई। हमास ने जब सात अक्टूबर को खुल्लम खुल्ला इज़राइल पर हमला किया तो उसने एक हज़ार दो सौ इजरायली नागरिकों की हत्याएं की और साथ में करीब ढाई सौ लोगों को बंधक बना लिया।
Hamas, in a remarkable act of creativity, burst through the borders of Gaza and seems to have taken uh, a number of Israelis hostage. They've never really done that before. This is unprecedented. And in some ways, from the Hamas perspective, they've done in two thousand twenty-three what Egypt did in, in nineteen seventy-three.
सात अक्टूबर का हमला वाकई बहुत खतरनाक था। इजरायल चंद घंटों तक समझ ही नहीं पाया कि आखिर क्या हो गया, किसने हमला किया, किसने मारा, किसे अगवा किया और कौन कहां से आकर कहां लौट गया। इजरायल का पूरा सुरक्षा अमला अंधेरे में रहा। फाइनेंशियल टाइम्स की रिपोर्ट में कहा गया है कि जब मोसाद के बड़े अफसर को बताया गया कि हमास की तरफ से बड़े हमले का खतरा है, तो उसका जवाब था कि ये सिर्फ ख्याली बातें हैं। हमास को लेकर जो रिपोर्ट दी गई थी उसमें gaza से लगी दीवार और बाढ़ के आसपास की वीडियो रिकॉर्डिंग थी और इलेक्ट्रॉनिक इंटेलिजेंस थी, लेकिन एक तरह से उसने सभी रिपोर्ट डस्टबिन में फेंक दी। ये सब बातें इजरायल के दक्षिणी कमान से जुड़े मोसाद के बड़े अफसर को बताई गई थी। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक उस अफसर को बहुत ही खुफिया तरीके से सभी चेतावनी दी गई थी कि हमास बॉर्डर पोस्ट को उड़ाने की तैयारी कर रहा है और ऐसा हमला कई जगह हो सकता है। लेकिन उस अफसर का रवैया ऐसा रहा जैसे ये रिपोर्ट कूड़ेदान में डालने लायक है। मोसाद को जो खुफिया रिपोर्ट मिली थी उसमें इजरायल के कुछ ठिकानों का भी नाम था जहां हमास हमला करना चाहता था, और सात अक्टूबर को ऐसा हुआ भी। हमास ने कई जगह हमला किया, खुलकर गोलियां चलाईं, बहुत से लोगों को मार डाला। ये सब बातें मोसाद के उस अफसर को बताई गई थी, लेकिन उसने एक भी रिपोर्ट को लेकर यकीन नहीं किया। हमास के खतरे को एक तरह से जानबूझकर नजरअंदाज किया गया। इजरायल की यूनिट नंबर आठ दो शून्य शून्य ने मोसाद के अफसरों तक जो रिपोर्ट पहुंचाई उसमें हमास के कैडर के बारे में भी बहुत कुछ बातें बताई गईं। ये सब बातें हमास को यूनिट नंबर आठ दो शून्य शून्य से पता चली। यूनिट नंबर आठ दो शून्य शून्य मोसाद के इंटेलिजेंस नेटवर्क का ही हिस्सा है, जो हमास के लोकल नेटवर्क पर नजर रखती है।
It's unclear exactly why it happened at this time. It's certainly ironic that it happened on the fiftieth anniversary of the last time the Israelis were, were caught unawares. In the nineteen seventy-three war, there was uh, an Egyptian attack. It ended up with the recapture of Sinai. Israelis were feeling pretty good about where they've been in the last fifty years.
सात अक्टूबर के हमले को उन्नीस सौ तिहत्तर में हुए हमले के बाद सबसे खतरनाक अटैक बताया गया है। उन्नीस सौ तिहत्तर में योम किपुर के दिन, जो यहूदी धर्म में पवित्र दिन माना जाता है, उस दिन सीरिया और मिस्र की फौज ने हमला करके इजरायल को चौंका दिया था। सात अक्टूबर को भी यही हुआ। इजरायल फिर चारों खाने चित्त हो गया। उसके बाद इजरायल की बमबारी से जो कुछ भी हुआ, चाहे उसने gaza को पूरी तरह मिटाने वाली बमबारी की हो, लेकिन सच यही है कि इजरायल की खुफिया एजेंसी मोसाद की हैसियत पूरी तरह मिट्टी में मिल चुकी है। हमास के हमले के खतरे को ख्याली बातें बताने वाले अफसरों को लेकर कुछ और बातें पता चली हैं।
इज़राइल के एक सरकारी चैनल कान की रिपोर्ट है कि हमास के हमले की ऐसी वार्निंग सैनिकों ने अपने वरिष्ठ अफसरों को दी थी। वार्निंग में बताया गया था कि हमले के दौरान विमानों को गिराया जा सकता है और फिर हमास इज़राइल में कई जगह अपने झंडे लगा देगा। मोसाद और इजरायली सेना के टॉप के अफसरों ने अगर ऐसी रिपोर्ट खारिज की तो सवाल उठना लाजमी है। इंटेलिजेंस रिपोर्ट खारिज के कई मतलब निकाले जा सकते हैं, कई सवाल खड़े होते हैं जिसका जवाब मोसाद को ही देना होगा। क्या मोसाद का वो बड़ा अधिकारी हमास से मिल गया था? क्या मोसाद के अंदर हमास की एंट्री हो चुकी है? क्या मोसाद के अंदर हमास का स्लीपर सेल बन चुका है जिसमें बड़े बड़े अधिकारी हमास के लिए डबल एजेंट बन गए हैं? ये सवाल इसलिए उठते हैं क्योंकि इज़राइल के लिए हमास हमेशा सबसे बड़ा खतरा माना गया है और अगर मोसाद का कोई बड़ा अफसर बड़े हमले के इंटेलिजेंस रिपोर्ट को लेकर कहे कि ये ख्याली बातें हैं तो सवाल तो उठेंगे ही। अब gaza में युद्ध के बीच मोसाद को फैसला करना है कि वो ऐसी नाकामी और ऐसे लापरवाही से कैसे निपटता है। इस वक्त इज़राइल की सेना सीज फायर के बीच उत्तरी gaza में लड़ रही है और वहां उसे हमास की तरफ से बड़े हमले झेलने पड़ रहे हैं। हमास के एंटी टैंक दस्तों ने इज़राइल की टैंक फोर्स का जीना मुश्किल कर दिया है। हमास का दावा है कि वो इज़राइल के एक सौ अस्सी से ज्यादा टैंक और बख्तरबंद गाड़ियों को फोड़ चुका है और अब उसकी निगाह इज़राइल के सॉफ्ट टारगेट्स पर है, यानी उसके सैनिकों की वो टोलियां जिन पर हमला करके हमास बड़ा स्कोर बनाना चाहता है। फिलहाल इज़राइल के प्रधानमंत्री चाहते हैं कि gaza से बुरी खबर ना मिले और इस वक्त बंधकों की रिहाई ही उनका सबसे बड़ा एजेंडा है।
אבל אני מדגיש לכם, למשפחות ולכם, אזרחי ישראל, אנחנו מחויבים להחזרת כל חטופינו. זוהי אחת ממטרות המלחמה, ואנחנו מחויבים להשיג את כל מטרות המלחמה.
हालांकि netanyahu घरेलू मोर्चे पर घिरते हुए नजर आ रहे हैं। उनको यकीन था कि बंधकों की रिहाई के साथ राजनीतिक उथल पुथल में उनकी राह आसान हो जाएगी, भ्रष्टाचार के आरोप कम पड़ जाएंगे, लेकिन ऐसा होता नजर नहीं आ रहा। लेकिन gaza में नॉन स्टॉप बमबारी के साथ netanyahu ने बहुत बड़ी उम्मीदें पाली हुई हैं।
He, he's going to show that he's a strong leader by leading a strong attack into Gaza. His critics on the right will say he's a weak leader for wanting to stop the attack on Gaza. His critics on the left will say he's a weak leader because he was napping when he should have been preparing for, for this assault. So in the near term, Netanyahu is going to appear very strong. In the longer term, Netanyahu is going to be attacked on his right and on his left. But frankly, Netanyahu has been attacked on his right and his left for his entire career.
And that doesn't really faze him. That's just the nature of life. Netanyahu is fighting for his political survival, as he always does.
Netanyahu को बहुत जल्दी बड़े फैसले लेने होंगे और इसमें मोसाद में उठापटक भी शामिल रहेगी। सात अक्टूबर को जो डेंट मोसाद की इमेज को लगा है उसकी भरपाई करना बहुत मुश्किल है, लेकिन अगर इजरायल की इंटेलिजेंस नेटवर्क में हमास की एंट्री हो चुकी है तो समझ लीजिए कि netanyahu को फिर बहुत बड़े हमले का सामना करना पड़ सकता है, क्योंकि सात अक्टूबर को हुआ हमला तो फिर शुरुआत कही जाएगी। इजरायल की सबसे बड़ी ताकत उसका इंटेलिजेंस नेटवर्क पूरी तरह खत्म माना जाएगा और इसी से जुड़ी इजरायल की पूरी सिक्योरिटी, जिसमें घुसपैठ का मतलब netanyahu से बेहतर कौन जानता है। इस वक्त पूरी दुनिया का फोकस gaza पर है, इजरायल पर है, हमास के अगले कदम पर है और साथ में netanyahu के फैसलों पर है। इस युद्ध में अगले कुछ दिन बहुत अहम होने जा रहे हैं।